आज की इस वीडियो में मैं शेर करूंगा आपके साथ पुरी जानकारी क्लो फ्रेश डस्टिंग पाउडर के बारे में हालो दोस्तों आपका स्वागत है सिंध व्लॉग में तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लोफ्रेश पाउडर का पैकेजिंग इस तरह के से होता है वाइट एंड ग्रीन कलर का डिबा आता है इस तरह के का और यह एंटी फंगल एंटी बैक्टिरिल होता है और इसका जो मेन कमपोजिशन है वो है कलोट्री मैजोल जो फाइदेमन होता है जो हर तवच्छा रुक में उपयोगी है किसी भी तरह का अगर आपको स्कीन इंफैक्शन है तो यह पाउडर डेस्टिंग पाउडर आपके लिए बहुत ही फाइदेमन होगा दोस्तों यह पाउडर जादा करके उपयोगी है दात, खाज, खुजली के लिए यानि कि स्कीन इचिंग होता है आपको स्कीन इरिटेशन है रैशिस आते हैं उसके लिए बहुत ज़ादा फाइदे मनने उसके उपर अगर आप एपलाई करते हैं तो तुरंट आपको आराम मिलता है बहुत सी बार एक्सेस स्वेटिंग जब होता है तो अंडर गामेंट की वज़े से इंट्फैक्शन फैल जाता है ज़ादा करके जागों के पीच में वहाँ पर बहुत इचिंग होती है तो उसके लिए ये पाउडर डस्टिंग पाउडर आप यूज कर सकते हैं साथी साथ अगर आपको अंडर आम्स बहुत पसीना आता है और उदर भी इंट्फैक्शन अगर आपको होता है तो ये डस्टिंग पाउडर आप यूज कर सकते हैं आप ये मेरे पास जो पाकेजिंग है वो 100 ग्राम में आता है और इस स्मार्ट कंपनी का प्रॉड़क है और इसकी जो प्राइस है आप देख सकते हैं यहापर 80 रुपीज है चोटे बच्चों को जादा करके डाइपर के वज़े से रहशिश हो जाते हैं तो उसके लिए आप ये पाउडर अपनी डॉक्टर की सला से यूज कर सकते हैं और दो साल से कम उम्रवाले बच्चों को ये यूज नहीं करना चाहिए नहीं तो ऐलर्ची हो सकती है दोस्तो ये पाउडर जो है हर एक स्कीन इंट्फैक्शन के लिए यूज किया जा सकता है जैसे कि इचिंग कभी-कभी उंगलियों के बीच में भी इंट्फैक्शन हो जाता है तो उसके लिए भी आप ये डस्टिंग कर सकते हैं पूरी तरह से से बार ऐसा होता है कि बहुत करने के बाद हातों को अच्छी तरह से दोना चाहिए और ये ध्यान में रखना चाहिए कि इसका कॉंटेक्ट आखों से आई कॉंटेक्ट नहीं होना चाहिए नहीं तो इंट्फैक्शन हो सकता है या फिर एलर्जी हो सकती है दोस्तो अगर आपको रात को सोते वक्त बॉड अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कीजे और अगर आप नहीं है मेरे चानल पे तो अभी सब्सक्राइब कीजिए सिंध व्लोग को बैल आइकन के साथ तकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुन सके जो बिल्कुल फ्री है तैंक यू फर वाचिंग और सपोर्टिंग सिंध व्लोग